विस्थापित गाव पचावरा में वर्सों से बंद पड़े डिप बोरिंग ठीक होने से ग्रामिनों में खुशी है इसमें समर्सेबल, मोटर, पानी टंकी, अस्टेबलाईजर जैसे उपकरन की बेवस्था की गई महिलावों ने खुशी जताते हुए कही इस औसर पर विवेक सिंग ने कहा आज पचावरा बस्ती में पिछले लगभग तीन साल से डीप बोरिंग खराब पड़ा हुआ था उसका समर्सेबल एक शॉट सर्किट में जल गया था उसके बाद से लगभग तीन साल से कि इसके बीच में ऊपर वाला टंकी भी चोरी हो गया था ऐसा ग्रामी नों है में आता है नल भी चोरी हो गये थे और तीन साल से पूरा गाओं एक चापा कल पे वही एक पानी का संसादन बचा हुआ था तो बहतर जारकन के प्रयाद से एक हमने पहल की और पिछले दस दिन में जो भी इसमें नया नया एक्विपमेंट चाहिए था सब मरसेबल नया पाइपलाइन नई टंकी स्टेबलाइजर ताकि अभविश्य में भी खराब ना हो ये डीप बोरिंग तो ये डीप बोरिंग आज वापस बन के तयार है और लगभग लगभग पांच से छे नल इसमें लगे हुए है और बहुत खुशी है हमें कि बहतर जारकन के तरफ से हम जो एक जारकन में बढ़ती हुई जल समस्या जो एक विक्राल लूप ले चुकी है उसके कुछ हद त तक ग्राम वासियों को राहत पहुचाने में हम कामियाब रहे हैं ग्रामिनों ने रखी राय पानी के अतना समयस्या था कि गाउं में एकी कुछा पगल था जो पूरे गांग पर निर्भर करता था आज बहतर जारकन के माईदम से जो सनस्ता चला आज डीप बोरिंग हमरा इस सब हमने बहुत खुशी है बहुत आनान दी है बुद दिका थेले पानी खाते हैं तल सखरा फ़लो बहुत अच्छा बेलो